नमस्कार, जनता टीवी देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा मोहन पांडे। बुलेटिन की शुरुआत बड़ी और अहम जानकारी के साथ करेंगे। देहरादून से बड़ी खबर सामने आ रही है। Himachal में CM Dhami रैली को संबोधित करने वाले हैं। 20 अक्टूबर को तीन रैलियों को संबोधित करेंगे CM Dhami. चौपाल, पक्षाद और पावटा साहिब में ये रैलियां होंगी। तो बड़ी खबर, अहम जानकारी आपको दे रहे हैं। Himachal में सीएम पुष्कर सिंह धामी, अब इसका गणित समझिए, वो तमाम सीटें जो कि उत्तराखंड की सियासत से सीधे तौर पर प्रभावित होती हैं और उत्तराखंड से लगी हुई हैं, उन तमाम क्षेत्रों में जो जिम्मेदारी है प्रचार प्रसार की, वो उत्तराखंड के तमाम राजनेताओं की है। ऐसे में चौपाल, पक्षाद, पावटा साहिब में सीएम पुष्कर सिंह धामी रैली को संबोधित करते नजर आएंगे। तीन रैलियां होंगी, 30 अक्टूबर को होंगी। तो वहीं समाजवादी पार्टी के विधायक मोहम्मद आजम खान की सदस्यता खत्म होने पर रामपुर में नेताओं के रिएक्शन आने शुरू हो गए। इसी क्रम में रामपुर के बीजेपी सांसद घनश्याम सिंह लोधी ने आजम खान की विधानसभा सदस्यता खत्म होने पर बोला कि नेताओं को अभद्र भाषा बोलने से बचना चाहिए और अपनी सीमा में रहना चाहिए। विधानसभा चुनाव के दौरान नेताओं ने अभद्र भाषा का इस्तेमाल किया था। इसी दौरान घनश्याम सिंह लोधी ने हमारे संवाददाता से भी खास बातचीत की है और क्या कुछ कहा है सुनिए।
हमारे साथ हैं भाजपा सांसद घनश्याम सिंह लोधी जी और मैं उनसे बातचीत करूंगा कि आज आजम खां की विधानसभा की जो सदस्यता हुई थी वो समाप्त हुई है, तो उस पर क्या कहना चाहेंगे। घनश्याम जी, जिस तरीके से आज आजम खां की सदस्यता समाप्त हुई है तो कहीं ना कहीं एक उपचुनाव की तरफ को रामपुर बढ़ रहा है, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, रामपुर की जनता उपचुनावों से त्रस्त आ चुकी है। अभी लोकसभा उपचुनाव हुए थे, उसके बाद अब मेरे ख्याल से फिर उपचुनाव होगा और उसके बाद 2024 है। तो अभी पाँच पाँच छः छः महीने में चुनाव हो रहे हैं और जनता चुनावों में मतलब गुमराह रहती है। कोई ना विकास हो पाता है, ना कुछ हो पाता है, ना किसी का काम हो पाता है। तो जनता नहीं चाहती कि यहाँ पर दोबारा बार बार चुनाव हो। यहाँ के नेताओं को सोचना चाहिए कि अगर चुनाव अगर अगर इस्तीफा ही देना है तो चुनाव नहीं लड़ना चाहिए किसी को, और अगर चुनाव लड़ा है तो पाँच साल कार्यकाल उसे पूरा करना चाहिए। उसी आधार पर अपना काम करते रहना चाहिए। और रही बात ये यहाँ की सदस्यता जाने की, तो मैं समझता हूँ जो बड़े बड़े नेता हैं उनके लिए एक सीख है ये, क्योंकि बहुत सारे नेता, बहुत सारे दलों के नेता अनाप शनाप बोलते रहते हैं और ये नहीं देखते कि मर्यादा में रहकर बोलें तो और, और जो संसदीय भाषा का उसका प्रयोग करें। क्योंकि अब हर किसी के व्यक्तिगत आधार पर अगर किसी को बोलोगे तो है ना नुकसान तो होगा ही किसी को।
अच्छा, आजम खान का तो मामला चल ही रहा है, उसके साथ अब्दुल्ला आजम खान का भी मामला चल रहा है, तो क्या आने वाले टाइम में उनकी जिस तरीके से विधायकी चल रही है उस पर भी कुछ दिक्कत हो सकती है?
देखिए, उससे तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन कोर्ट के निर्णय मुकदमे हैं और कोर्ट के निर्णय आने बाकी हैं अभी, और कोर्ट का क्या निर्णय आता है उसी के आधार पर फैसला उन लोगों का होगा।
जी, हमारे साथ थे सांसद घनश्याम सिंह लोधी जी और उनसे मैंने बातचीत की। उन्होंने बताया कि आजम खान की जो सदस्यता है वो समाप्त हो चुकी है और कहीं ना कहीं आगे आने वाले टाइम के लिए अब्दुल्ला आजम खान के लिए भी एक समस्या बन सकती है। रामपुर से सुरेश कुमार, जनता टीवी।
वहीं आजादी के बाद से देश भर में लैंडलाइन फोन का सरकारी वर्चस्व अब बीते जमाने की बात हो गई है। सरकार और सरकारी कर्मचारियों की उदासीनता के चलते अब बीएसएनएल और एमटीएनएल के बेसिक फोन घटते जा रहे हैं। ट्राई की रिपोर्ट की मानी जाए तो देश भर में 22 सालों के बाद बीएसएनएल और दूसरे नंबर का ऑपरेटर है। सरकारी कंपनी का वर्चस्व खत्म करते हुए रिलायंस जियो पहले पायदान पर पहुंच गया है। उसकी हिस्सेदारी 28 फीसदी से भी ज्यादा हो गई है, जबकि बीएसएनएल की भागीदारी 27.46 और एमटीएनएल की हिस्सेदारी दस दशमलव दो शून्य दो फीसदी तक सीमित रह गई है।
देश में बेसिक फ़ोन एक समय लोगों के घर की जो है सजावटी वस्तु ही नहीं बल्कि सबसे जो है बेहतरीन स्टेटस सिंबल माना जाता था, लेकिन अब धीरे धीरे बेसिक फ़ोन की स्थिति खराब होती जा रही है और वो भी सरकारी बेसिक फ़ोन बीएसएनएल की। 22 साल पहले जब बीएसएनएल बना था तब इसका पूरा एकाधिकार था। आज़ादी के समय दूरसंचार विभाग से ही देश की सेवाएं मॉनिटर करता था और दूरसंचार विभाग के लैंडलाइन की ऐसी सेवा थी कि जिसके लिए लोग घंटों इंतजार करके फ़ोन करते थे जाके। अब हालत यह है कि निजी ऑपरेटरों का वर्चस्व बढ़ता जा रहा है और सरकारी ऑपरेटर बीएसएनएल की स्थिति 27 परसेंट तक गई। 83 परसेंट लोग अब चाहते हैं कि उनको प्राइवेट कंपनियों के फ़ोन मिलें और वो बेसिक फ़ोन के लिए इसलिए परेशान नहीं है कि उनको लैंडलाइन की आवश्यकता नहीं है और अब वो मोबाइल से काम चल रहा है। फिर भी अब जो है बेसिक फ़ोन बुजुर्गों के लिए सबसे मुफीद साबित हो रहा है कि बुजुर्ग लोग अपना बेसिक फ़ोन से काम बेहतर कर लेते हैं, मोबाइल से उनको बात करने में मज़ा नहीं आ रहा है। इस समय यूपी में एक लाख इकतालीस हज़ार चार सौ सत्ताईस कस्टमर बीएसएनएल पास बचे हैं, जबकि रिलायंस जियो तीन लाख बत्तीस हज़ार पाँच सौ तिरासी फ़ोन दे चुका है। देश की 27 परसेंट हिस्सेदारी केवल बीएसएनएल पास बची है और बाकी सारी हिस्सेदारी अब प्राइवेट ऑपरेटर पास है। तो इससे साबित हो रहा है कि अब लोग बेसिक फ़ोन के प्रति निराशा पैदा हो रही है और बेसिक फ़ोन ना ठीक हो पाने के पीछे असली वजह सबसे बड़ी यह है कि जिनके फ़ोन ख़राब होते हैं बीएसएनएल उनके फ़ोन ठीक नहीं कर पाता है। मजबूरन लोग प्राइवेट कंपनियों की ओर मुखातिब हो रहे हैं। कैमरामैन आशीष कश्यप के साथ टीएन मिश्रा, जनता टीवी, लखनऊ।